और एक बड़ी खबर आक्टर तुनिशा शर्मा केस से जुड़े जापर कल मुंबई के मीरा रोज इलाके में तुनिशा कान तिम संसकार किया जाएगा इससे पहले पोस्ट मॉंटम रिपोर्ट में तुनिशा की मौत हासी लगने से बताई गई थी आरोप यह है कि आक्टर श्रिजान खान से ब्रेक अप के चलते तुनिशा डेपरेशन में थी जिसके चलती उसने खुद खुशी कर ली पुलिस ने शिजान खान का वो गिरफतार करके कोट में पेश किया जिसके बाद उसे चार दिन के पुलिस रिमांड में भेज दिया गया है तो मीरा रोड इलाके में कल अंतिम संसकार तुनीशा शर्मा का किया जाएगा जिस तरीके से जानकारी है कि दोनों का दरिसल ब्रिक अप हुआ था और जिस वजह से तुनीशा शर्मा डिप्रेशन में चल रही थी जिस वजह से उन्होंने आत्माहत्या कर ली लेकिन अब लगातार मुंबाई पुलिस के तरह से पूछताच की जा रही है तो तुनीशा की मौत के बाद कई सवाल खड़े हु रहे हैं सवालों की एक लंबी फैरिस था आपको आखिर ये बताते हैं कि आखिर मुंबाई पुलिस के तरफ से कौन कौन से सवाल पूछे जा रही है तो देके पहले सवाल जो तरह से लगातार ये पूछा जा रहा है कि आखिर मौत से 24 घंटे पहले तुनीशा ने किस किस शक्स से बातचीत की थी दूसरा सवाल तुनीशा और शिजान के बीच में आखिर जगड़ा जो है वही के लोगों ने नीचे उतारा था और पुलिस को कई देर बात जानकारी दी गए थी जब अस्पताल प्रशासन ने मृत घोशित कर दिया था तुनीशा को चौता सवाल दोरों के जगड़े के बारे में आखिर शिजान की बेहन क्या जानती है क्या अब ये भी सवाल है कि शिजान का पूरा परिवार जो है ये जानता था कि दोनों के बीच किसी बात को लेकर जगड़ा हुआ था इतना ही ने अगला सवाल ये है कि क्या जगड़े की वज़ा से तुनीशा तदाव में थी और इस बात का जिक्र तुनीशा कई बार शिजान से कर चुकी थी लेकिन उन्हों ने इस बात को बहुत हलके मिली और आखिरकार में तुनीशा शर्मा ने अपनी जान ले आख्टर तुनीशा शर्मा का श्यव सीरियल सेट के जिस में कपरूम से लटका हुआ मिला वहाँ से आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं जब से शीरियल शुरू हुआ था वहीं पर यह शूटिंग करती थी आप तस्वीरों में देख सकते हैं अंदर की तरफ में आपको तस्वीरे दिखाऊं तो यह पूरा श्यट है अलीबाबा का और तुनीशा शर्मा को लेकर किसी ने सोचा भी नहीं होगा कि वह इस तरह का तो मैं कहूं कि तीन बजे के आसपार सुभा में जो है वो यहां से गए है क्योंकि पुलिस ने सबको रोक कर रखा हुआ था सबका स्टेट्मेंट लिया जा रहा था उसके बाद ही लोगों को जो है छोड़ा गया है तो ऐसे में फिलहाग यह आत्मात्या क्योंकि यह जाज बाद का विसेह लेकिन जिसत्क तुनिशा शर्मा की माने आरूप लगाये है की लगातार जो आरूप शिजान है वो चर्दीन ने में रहती थी तनाव में रहती थी और इसी तनाव के चलते उसने आत्महत्या जैसा कदम उठा लिया लेकिन आप तस्वीरों में देखेंगे तो यह हर दिन तुनिशा यहां पर आती थी और जो लोग भी उसके साथ काम करते थे चाहे वह आर्टिस्ट हो या फिर मेकप मैं हो या फिर जो है तमाम जो सिट के स्पॉर्ट वागरा हो किसी ने भी यह नहीं सोचा था कि जो तुनिशा सर्मा है वह इस तरह से कल जो है इस तरह का कदम उठा लेकि